Hello बच्चों, welcome to my channel. Today we are going to start chapter 9. ये science का 9 चैप्टर है, class 3rd का, Cooking And Eating Habits. तो शुरू करते हैं इसे हम। Early man used to eat food in raw form only. जो अर्ली मैन थे, प्रारंभिक मनुष्य जो थे, वो कैसे खाते थे, किस तरीके से भोजन को खाते थे, वो रॉ फॉर्म में खाते थे, मीन्स कच्चा खाते थे उसे, ठीक है। After discovery of fire, means discovery fire की, आग की डिस्कवरी होने के बाद में क्या हुआ था, पीपल लर्न that, मतलब वो सीख गए थे, they could also cook their food, ठीक है, वो अपना खाना पकाना सीख, मतलब they could, अब वो पका सकते थे, they could also cook their food. Cooking makes food soft, cooking makes food soft, tasty and easily digestible, ठीक है। We all enjoy eating tasty food, means हम सभी को स्वादिष्ट खाने खा, खाना खाने में आनंद आता है, मज़ा आता है, ठीक है। इसके बाद में क्या है, cooking, <clears throat> cooking has many more benefits, ठीक है, cooking has many more benefits. Cooked food can be preserved, जो, जो, जो पका हुआ खाना होता है उसको हम प्रिजर्व करके रख सकते हैं, ठीक है, can be preserved for a longer time, for a longer time means लंबे समय तक, ठीक है। It also makes the food germs free and safe to eat. ये क्या बनाता है, फूड को जर्म्स फ्री बनाता है, ठीक है, and safe to eat, clear. इसके बाद में क्या है, cooking has to be done carefully, cooking has to be done carefully. Too much cooking can destroy many of nutrients of vegetables. Means अगर आप बहुत ज़्यादा Cooking करते हैं तो वो डिस्ट्रॉय कर देता है जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसके अंदर, अ, सभी को क्या कर देता है वो, जो वेजिटेबल्स, जो वेजिटेबल्स उसके अंदर जो भी, अ, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, उन सबको क्या करता है वो डिस्ट्रॉय कर देता है, ख़त्म कर देता है अगर आप ओवर Cooking करते हैं, बहुत ज़्यादा पकाते हैं तो, ठीक है। We do not always cook all our food items, we do not always cook, हमें हमेशा अपने सभी खाद्य पदार्थ नहीं पकाते, मतलब we do not, हम नहीं पकाते हैं, we do not always cook all our खाद्य आइटम्स मीन्स फूड आइटम्स, मतलब हम नहीं पकाते हैं, हम हमेशा सभी को, जितने भी फूड आइटम्स हैं उनको हम नहीं पकाते हैं, मतलब ये नहीं कि जितने भी खाद्य पदार्थ हैं हम उनको पका के ही खाते हैं, ऐसा नहीं है, हम कच्चे भी खाते हैं, ठीक है। कुछ खाद्य पदार्थ ऐसे होते हैं जिन्हें हम कच्चा खाते हैं, ठीक है, रॉ फॉर्म में खाते हैं। जैसे many fruits and vegetable like cucumber, carrot, radish and peas are often eaten raw.
मीन्स कि जो कई बार क्या होता है कि हम क्या करते हैं, जो वेजिटेबल्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, जैसे कि आपके कुकुम्बर, कैरेट, रेडिश, ठीक है, पीस, इनको अक्सर हम क्या खा लेते हैं, कच्चा ही खाते हैं इन्हें, ठीक है, इन ऑफन ईटन रॉ, ठीक है। They are good for our health, ये हमारी हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं, ठीक है। We must take, we must make sure that all such food item are washed properly before they are eaten. हमें यह सुनिश्चित करना चाहिए कि ऐसे सभी खाद्य पदार्थ खाने से पहले ठीक से धोएँ। मतलब आप जो भी खाद्य पदार्थ खा रहे हो उसको पहले से धो लेना चाहिए, ठीक है, ये आपको इंश्योर करना चाहिए हमें, ठीक है, ओके, सुनिश्चित करना चाहिए। क्लियर हो गया। अब है आपका method of cooking food, method of cooking food, ठीक है। तो क्या है, there are different method of cooking food, there are different method of cooking food, ठीक है। तो खाना, अ, खाना पकाने के तरीके, तो क्या है, खाना पकाने के विभिन्न तरीके हैं, ठीक है। There are different method of cooking food, boiling, steaming, baking and frying are some of the method used for cooking food. ये सभी क्या हैं, ऐसे मेथड हैं, मीन्स आपके कौन कौन से मेथड हैं, boiling, steaming, baking and frying are some of the method used for cooking food. इनका यूज़ किया जाता है किसमें, फूड को कुक करने के लिए। Clear. Let us discuss this method one by one. आइए एक एक करके इन तरीकों पर चर्चा करें, ठीक है। बॉइलिंग, सबसे पहले हम क्या है, उबालना। बॉइलिंग का क्या मतलब होता है, उबालना, ठीक है। इस तरीके से इसको लिख लेंगे। तो क्या है इसमें, food can be cooked by boiling it in water for some time. Means जो फूड, जो food can be cooked by boiling means भोजन को कुछ देर तक पानी में उबालकर पकाया जा सकता है। Food can be cooked by boiling it in water for some time means भोजन को कुछ देर तक पानी में, मीन्स हम भोजन को पानी में, अ, डालते हैं और उसको पकाते हैं हम उबाल के, मीन्स पकाया जा सकता है। Pulses are usually cooked by boiling, ठीक है। जो आपने देखा होगा कि जो पल्सेस दाल हैं उसको हम कैसे पकाते हैं, हम उसको बॉईल करके ही पकाते हैं, ठीक है। Boiling them in water for different period of time. अब pressure cooker is often used. इसमें हम क्या करते हैं, प्रेशर कुकर का यूज़ करते हैं। आपने कभी देखा होगा आपकी मदर जब दाल वगैरह बनाती हैं तो वो प्रेशर कुकर का ही यूज़ करती हैं, ठीक है। A pressure cooker is often used for this purpose. इस पर्पस के लिए क्या यूज़ किया जाता है, प्रेशर कुकर, <clears throat> ठीक है। Egg can also be cooked by boiling them, means जो आपके अंडे होते हैं उनको भी उबाल कर ही बनाया जा सकता है।
Milk is usually boiled before consuming. Means milk को आमतौर पर बॉईल किया जाता है उसको कंज्यूम करने से पहले, एज बॉइलिंग किल्स, क्योंकि <clears throat> क्योंकि क्यों किया जाता है इसको, as boiling kills germs that can spoil the milk. Means क्या होता है कि क्योंकि उबालने से दूध खराब करने वाले कीटाणु क्या हो जाते हैं, वो मर जाते हैं। ठीक है, boiling help to preserve milk for a long time. Means उबालने से क्या होता है कि दूध को लंबे समय तक सुरक्षित रखने में उसको मदद मिलती है। मतलब हम दूध को लंबे समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है अगर उसको उबालते हैं तो। ठीक है, आपने देखा होगा कि आपकी मम्मा मॉर्निंग में दूध को गर्म करती हैं और वो शाम तक चल जाता है। अगर उसको कच्चा ही रखेंगे तो वो दूध क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद में क्या कह रहा है, इसके बाद है आपका स्टीमिंग। स्टीमिंग क्या होता है आपका, in this case, in this case cooking is done by steam obtained by boiling water. Means इस केस में क्या होता है कि उबलते हुए पानी से प्राप्त भाप द्वारा ही आपका खाना पकाया जाता है, मतलब खाना पकाने का काम किया जाता है। मीन्स इसमें क्या जाता है कि उबलते हुए पानी, पानी को उबाला जाता है, उस उबलते हुए पानी से जो भाप जो निकलती है उसी से ही खाना बनाया जाता है। मान लो ये आपका कोई बर्तन है, ठीक है, आपने इसमें पानी डाल दिया, इसमें से जो भाप निकलेगी ना, इसमें से जो भाप निकल रही है, इस मान लो ऊपर कोई बर्तन रखा हुआ है, नीचे पानी है, पानी से भाप निकल रही है और इसमें एग रखे हुए हैं, मीन्स लगा लीजिए इसमें कुछ एग हैं, तो इस ये जो भाप होगी, इस भाप से जब ये एग क्या है आपके बॉयल हो जाएँगे। ठीक है, तो क्या है, उबलते हुए पानी से प्राप्त भाप द्वारा खाना बनाने का काम किया जाता है। ठीक है, और deep vessel can be used for this type of cooking. इसमें क्या है, डीप वेसल का यूज़ किया जाता है इस तरीके की कुकिंग करने के लिए। ठीक है, steaming, steaming shortens the duration of cooking and help in conserving nutritives या फिर न्यूट्रिएंट्स, अ, बोल सकते हैं। ठीक है, वैल्यू ऑफ द फूड। ठीक है, तो ये क्या करता है कि ये जो भाप लेना क्या होता है, खाना पकाने की, अ, अवधि को कम कर देता है। मीन्स अब जैसे आप कभी भाप से जब खाना बनाते हैं तो वो टाइम थोड़ा कम लगता है, वो जल्दी खाना बन जाता है और पोषक तत्वों को संरक्षित रखने में भी क्या है, अ, ये हेल्प करता है। मतलब जो पोषक तत्व हैं वो भी आपके ख़त्म नहीं होते। अगर आप बॉईल करके खाना खाते हैं, उबाल के खाना खाते हैं, तो क्या है कि उसमें जो आपके न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो पोषक तत्व होते हैं, वो सभी क्या हो जाते हैं, वो डिस्ट्रॉय नहीं होते, वो बच जाते हैं। ठीक है, इस तरीके से भाप वाले खाने को ज़्यादा, अ, प्रीफर किया जाता है। ठीक है, भाप से बना खाना पचने में भी आसान होता है। ठीक है, तो क्या है इसमें दे रखा है, तो steam cooked food is also easy to digest. मतलब जो आपका जो, जो भाप से बना हुआ खाना होता है वो पचने में क्या होता है, काफ़ी ईजी होता है, ठीक है। Foods like idli and dhokla are prepared by this method. आपके जैसे फूड हैं, कौन कौन से फूड होते हैं, इडली, ढोकला, और ये किससे प्रिपेयर्ड किए जाते हैं आपके, इसी मेथड से, स्टीमिंग से ही आपके प्रिपेयर किए जाते हैं, ठीक है। जैसे आपकी मदर कभी बनाती होंगी ढोकला, किस तरीके से बनाते हैं, मान लो ये आपके कुकर है, इसमें एक स्टीमर रखा रहता है, इस, इसमें ही आपके वो पेस्ट वगैरह रख देते हैं और नीचे से जब पानी जब गर्म होता है, ठीक है, तो ये गर्म होता है तो उससे ये ढोकला वगैरह, ये जो स्टीम जो होती है उसी से ही ये बन जाता है ये, ठीक है। इसके बाद क्या है आपका बेकिंग। बेकिंग में क्या है, इनडायरेक्ट हीटिंग। इसमें क्या होती है, अप्रत्यक्ष रूप से हीट दी जाती है, इनडायरेक्ट हीटिंग विद और विदाउट यूजिंग ऑयल, या तो ऑयल होगा या फिर उसके बिना, ऑयल के बिना, ठीक है। इज़ नोन एज बेकिंग। इसको किस नाम से जाना जाता है, बेकिंग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। Baking is usually done in an oven. जो बेकिंग होती है वो आमतौर पर कहाँ पे की जाती है, उसमें ओवन, ओवन का यूज़ किया जाता है उसमें, ठीक है। Cakes, biscuits and breads are made by baking. जो आपके जो केक, बिस्किट और ब्रेड्स हैं वो किससे बनाए जाते हैं, आपके बेकिंग से बनाए जाते हैं, बेक करके बनाया जाता है उनको, ठीक है। फ्राइंग, फ्राइंग क्या कर रहा है इसमें, frying, many of us must have enjoyed food like pakoras and jalebi, ठीक है। हम में से बहुत से हैं, हम में से कई लोगों ने पकौड़े और जलेबी जैसे खाद्य पदार्थों का आनंद लिया होगा, ठीक है। Means many of us must have enjoy food like pakoras and jalebi, ठीक है। These are prepared by frying. ये किससे प्रिपेयर्ड किए जाते हैं, फ्राई करने से, ठीक है, तल के इनको प्रिपेयर किया जाता है। Their ingredients in hot oil, मतलब इनकी सामग्री को गर्म तेल में तलकर, ठीक है। इनकी जी, इनको किस तरीके से बनाया, इनकी जो सामग्री होती है उसको गर्म तेल में तल के इनको तैयार किया जाता है, ठीक है। This method is not very healthy. ये जो मेथड है ये हेल्दी नहीं है, मेथड ऑफ कुकिंग फूड, ठीक है। It is advisable to avoid fried food. ये एक एडवाइस है ये, जिससे कि आप फ्राइड फूड से इससे बचें, ठीक है। इसके बाद में क्या है, डायरेक्ट हीटिंग। डायरेक्ट हीटिंग आपके घर पे रोटी बनाते होंगे आपके मदर, तो वो आपकी डायरेक्ट हीटिंग में आती है, मीन्स उसे डायरेक्ट उसके ऊपर रखा जाता है हीट के ऊपर और फिर तब बनाई जाती है, ठीक है। This is one of the oldest method of cooking. ये क्या है, सबसे ज़्यादा पुराना मेथड है कुकिंग का। Vegetables are often cooked by direct heating on fire. Means जो आपकी वेजिटेबल्स हैं उनको अक्सर पकाया जाता था by direct heating, direct heating on fire, fire पे उनको डायरेक्ट रख दिया जाता था, ठीक है। Chapati are also usually made by direct heating. आपकी जो चपाती है उसको भी आमतौर पर ऐसे ही बनाया जाता है डायरेक्ट हीटिंग, गैस पे डायरेक्ट। जैसे मान लो आपकी गैस चल रही है, इसमें फ्लेम है और रोटी इसके ऊपर रखी रहती है, मतलब इसको डायरेक्ट हीट किया जाता है तब इस रोटी को बनाया जाता है, ठीक है। पहले तवे पे डालते हैं लेकिन उसको डायरेक्ट हीट से उसको पकाया जाता है, तो डायरेक्ट हीटिंग होती है वो, ठीक है, ओवर फ्लेम। क्लियर। चपाती भी आमतौर पर सीधे गैस गर्म करके बनाई जाती है, ठीक है, सीधे गर्म करके बनाई जाती है, गैस गर्म करके नहीं, मीन्स गर्म करके बनाई जाती है। क्लियर। इसके बाद में क्या है, cooking यूटेंसिल्स। Cooking utensils क्या होते हैं आपके, जो आपके, अ, खाना बनाने के जो बर्तन होते हैं, तो क्या है, you must have seen so many utensil in the kitchen. आपने किचन में बहुत सारे बर्तन देखे होंगे, ठीक है। Many of these are used during kitchen cooking, sorry cooking. तो क्या है कि इनमें से, इनमें से कई का उपयोग किया जाता है, ठीक है। Different cooking methods required utensils of different types, मतलब खाना पकाने के द्वारा खा, खाना पकाने में विभिन्न तरीके के, विभिन्न प्रकार के बर्तन की आवश्यकता होती है, ठीक है। अगर आप डिफरेंट डिफरेंट खाना बना रहे हो तो उसके लिए डिफरेंट, अ, उसकी बर्तन की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे आप स्टीमिंग कर रहे हो, ठीक है, सॉरी, जैसे आपने खाने को उबाला है तो उसके लिए अलग बर्तन चाहिएगा। अगर आप, अ, स्टीमिंग कर रहे हो, भाप वाला खाना बना रहे हो, तो उसमें स्टीमर की उसकी ज़रूरत पड़ती है, तो उससे आप खाना बना सकते हो, ठीक है। अब आपका है make a list of utensils use, used for cooking in your house, ठीक है। Make a list of utensils, हमें लिस्ट बनानी है किसके लिए, जो कि यूज़ किए जाते हैं cooking in your house. तो कौन कौन से की यूज़ किए जाते हैं, जैसे मान लो फर्स्ट पे आपने प्रेशर कुकर ले लिया, ठीक है, कौन सा ले लिया आपने, प्रेशर कुकर, इसमें कढ़ाई, कढ़ाई, ठीक है, एक एक इसमें फ्राई पैन होता है, फ्राई पैन, जग, ठीक है। तो ये आपके सभी किसमें यूज़ किए जाते हैं, आपके खाना, आ, मतलब उसमें cooking में आपके यूज़ होते हैं ये सभी, ठीक है। जैसे आगे आपको कीवर्ड्स दे रखे हैं, इंग्रेडिएंट, इंग्रेडिएंट्स मीन्स क्या होता है, the component और पार्ट्स ऑफ फूड आइटम, ठीक है। इंग्रेडिएंट्स क्या होता है, कंपोनेंट या फिर part of food item, parts of food item means components और parts of food item. Preservation, preservation क्या होता है, to keep something in good condition, to keep something in good condition for a long time. जैसे आपने दूध को उबाला, ठीक है, दूध को गर्म किया, तो उसको क्या है कि सुबह मॉर्निंग में किया और आपने उसको, अ, उबालने के बाद में शाम तक वो चल जाता है, ठीक है। तो उसको एक गुड कंडीशन में उसको काफ़ी देर तक उसको प्रिजर्व करके रखना ही, गुड कंडीशन में रखना ही उसको प्रिजर्वेशन बोला जाता है। जैसे यूटेंसिल, यूटेंसिल क्या होता है? A container that may be used for cooking. ऐसा कंटेनर, एक कंटेनर जो कि किसमें यूज़ किया जाता है? Cooking और स्टोरिंग फूड, जो फूड को, फूड को स्टोर किया जाता है उसमें, ठीक है, उसको हम यूटेंसिल बोलते हैं। क्लियर हो गया? तो आपको ये कंप्लीट हो गए होंगे। फिर इसके क्वेश्चन आंसर सभी कराते हैं इसमें। क्लियर? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, समझ में आई हो, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.